जैसे अमेठी में गरीब नागरिकों की जमीन हडपाली वैसे ही आज देश की राजधानी में टैक्सपेयर का मकान हडप ले आज मार्च 2023 का 19 सेकिंड का ये विडियो अब शोशल मीडिया पर वार रग है घर उनका नहीं है जनता का है जैसे अमेठी में गरीब नागरिकों की जमीन हडपाली वैसे ही आज देश की राजधानी में टैक्सपेयर का मकान हडप ले विडियो में स्मृतिरानी राहूल गांधी पर ये हमला इसलिए कर रही थी क्योंकि राहूल गांधी की लोगसबस सदसतार रद होने के बाद उन्हीं उनका सरकारी मकान खाली करने के लिए बोल गया था और कॉंग्रेस पार्टी इस बात पर जोर दे रही थी कि अभी राहूल गांधी उपरी अदालत में अपील करने वाले हैं पैसला कीसी भी पक्ष में आ सकता है उनके पक्ष में भी आ सकता है तो फिर सरकारी मकान खाली कराने की इतनी जल्दी क्यों इसी का जवाब देते हुए स्मितिरानी ने राहूल गांधी और उनके परिवार पर ये तीका हम लाग दिया था जिसमें अमैठी का भी दिक्र था अब ये वीडियो उसी वक्त का है अब जब लोगसबा चुनाव हारने वाले पूर्व सांसदों को लोटियंस बंगला जोन से अपना सरकारी घर खाली करना होगा इसके लिए 5 जुलाई डेडलाइन दी गई है लेकिन जो मंत्री थे उन्हीं 11 जुलाई की डेडलाइन दी गई है इस लिस्ट में अमैठी से हारने वाली सुज़ी रानी भी शामिल है लेकिन जैसे ही स्मृति रानी को नोटिस मिला तो ये पुराना वीडियो बारन हो गया